प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म करता हूं कि कल सीटेट का पीपर हुआ आप सब ने बहुत बढ़िया रिस्पोंस दिया है है हमें कि सर आपका पढ़ाय हुआ बहुत फसाया 30 में 30 नंबर आएं से और बिए अधर जो पैटागोजी से उससे बहुत अच्छे जो मार्क्स हैं जो बतायें बच्चोंने बहुत अच्छा रिप्लाई रहा और बहुत अच्छा लगा तो मैं आज लेकर आया हूं एक से लेटेड, यूपीटेड से लेटेड और भी अधर जगह पे कुछ ऐसे पॉइंट है जहां से यह कोश्चन बन सकते हैं तो एक तरह से करेंट का यह टॉपिक है नई सिक्षा निती 2020 ठीक है तो आप सब इसी तरह हमारे साथ जुड़ रहें प्यार करते रहें लाइक करते र मिश्टर, जितने भी मोदी सरकार के के मिश्टर हैं उन्होंने एक अध्यक्सता के तहत प्रस्ताव परित किया हमारी सिक्षा निती में बदलाऊजी की कि भाई हमारी सिक्षा निती बहुत पुरानी हो चुकी है इसको थोड़ा सा चेंज किया जाए तो सिख्छा निती इससे पहले 1968 में कब आई थी 1968 में इंद्रागादी के समय आए थी उसके बाद उसका संसोधन हुआ इसको वापस से चेंज किया गया जो कि लागू कब होगा 2021 में तो मसोधा कब तयार हुआ कब जून 2017 में कब जून 2017 में इसका मसोधा तयार करने के लिए एक अध्यक्ष यारी एक कैबिन मिश्टर ने एक अध्यक्ष कमेटी बनाया जिसके अध्यक्ष थे कस्तूरी रंगन कौन थे कस्तूरी रंगन ठीक है इनको याद रखना है कौन थे कस्तूरी रंगन कि कस्तूरी रंगन साब इनको निहनों ने क्या बनाया एक अध्यक्ष कि भाई हमें तयार कराओ क्या एक सिख्छानीती कि ऐसा सिख्छानीती हो जो सब्पे लागो और विश्तरित हो या इतना अच्छा हो कि सब कुछ इसमें समाहित हो जाए कस्तुरी रंगर ने इस चैलेंज को accept किया और कहा कि अब हम बना के रहेंगे एक नई सिख्छानिती ठीक है और इन्हों ने मसवधा तयार कर दिया मसवधा कब तयार किया मई 2019 में कब तयार हो बहुत सारे बदलाव हैं जिसके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे कि क्या-क्या बदलाव उन्हों ने प्राइमली एजुकेशन के तौर पे किया क्या-क्या माध्मिक के लिए क्या और क्या-क्या उच्च के लिए कि पूरा सिक्षानिती उथल पुथल रख दिया पूरा चेंज कर दिया बहुत सारे चीज में बदलाओं आए हैं हमारी सिक्षानितियों में तो याद करने वाला चीज क्या है कि पहली चीज कि कब जून 2020 में सिक्षानिती आई स्टार्ट कब हुआ जून 2017 में हमारी मोदी सरकार के द्वारा यह सोच लाए गया अध्यक्स किसको बनाया गया कस्तूरी रंगन को और इन्होंने मसवदा कब दे दिया 2019 में और यह 2020 में पास हो गया 2020 में पास हो गया यानि हमारे सांसर से यह 2020 में पास हो गया तो इसलिए इसको नई सिक्षानिती 2020 कहते हैं क्या कहते हैं नई सिक्षानिती 2020 लागू कब होगा 21-22 में लेकिन हिमाचल प्रदिश जो है लागू करने वाला पहला राज्ज बन गया इसलिए क्योंकि उन्होंने अपना लिया लागू नहीं हुआ उसने अपना लिया कि हम इस पे 101% सिक्षा निति को अपना लेंगे बोलने वाला जो पहला राज बना वो कौन था हिमाचल प्रदेश याद रहेगा कौन राज था हिमाचल प्रदेश इसके तरह एक बड़ा बद मंत्राले क्योंकि इतना इंपॉर्टेट है कि सिर्फ इसक्षा में नहीं पूछ सकता भलकि अदर जो एक्जाम है या जितने भी वंडे एक जाम है उसमें भी पूछ सकता है कि मानु संसाधन दिकास मंत्राले का नाम चल चेंज करके क्या रखने का प्रस्ताओ किया गया है तो क्या बताएंगे सिक्षा मंत्राले क्या बताएंगे सिक्षा मंत्राले बिल्कुल इसे भूलना नहीं है सिक्षा मंत्राले यानि इन्होंने कहा कि मानो कोई संसाधन नहीं है क्या का मानो कुछ संसाधन नहीं है तो हम संसाधन के तौर पर इसे क्यों लेते हैं तो उन्होंने इसी वज़ा से अपना नाम चेंज कर दिया कि मानो संसाधन में चोटे बच्चों में चीठी कि जिसमें इतने सारे बदलाव आये हैं सिक्षा नीतियों में 2020 को लेकर बड़ा हुआ भी है क्या हुआ कैसे हुआ अधिर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो जानते हैं कि क्या क्या बदला हुआ में और क्या क्या है ुस देखेंगे हम लोग पहले देखते हैं इसकुली शिक्षा में क्या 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 बदला हुआ ऑजिक्षा में में बदलाओ इसकूली सिक्षा में बदलाओ तो बहुत बड़ा बदलाओ यह हुगा कि स्कूल को 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 में बाड़ दिया गया 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 में बाड़ दिया गया याद है है 5-3 plus 3-4 जो होगे प्रैमेरी स्कूल के कंच्छा 1 औरक्षा का 1-4 चाट होते थी जो कि अब बिल्कुल क्या हो जाएगा चेंज हो जाएगा यानि अब प्री प्राइमरी स्कूल जो तीन साल का होगा वहां से पढ़ाया जाएगा याद रखेगा और पढ़ाई कहां से होगी आंगनवारी से याद रखेगा कहां से आंगनवारी में दिया जाए में और फिर कक्छा 1 और कक्छा 2 यह से seeever न कहेंगे यानि foundation कहलाएंगा क्या कहलाएगा इस्टेज्ज कहलाएगा इस्टेज्जेँ कहला यहां कि यहां पे foundation होगा एक तरह से कि यहां पेड़ीए कर दे कि आगे जाके बच्छों को इकत नहों कहते ना अगर घर का नियु मजबूत हो तो बिल्डिंग चाहे जितना बड़ा बना दे तो यहां पर बच्छों का क्या बनाया जाएगा अभी इसके पाथ चरह आए और पाथ पुस्तके की बात चल रही है अभी ये है कि जो किहा ही आद घएसाल इसमें प्राइमरी स्कूल के तीन साल कर दिया पहली बात दूसरा है तीन साल वह क्या है कि इसको कहा गया प्रेठरी स्टेज बिल्कुल याधगना सिप्सक्राइब क्क्राइए विग्यान गणित कला डिक कैसे पढ़ाना है परियोग के जरी कैसे पड़ाना है परियोग के जरी गया कुश्चा है ममस्स की हमें से पढ़ाई करो कि वादता वाल से बच्चा डाये सब्सक्रीय की आत्मा है न्हीं पढ़ाया क्या करना है यहीं है आपनी समाज में समय मुझस रहते हैं हमें ध्यान अंपनी दिमाग में रखना है रहें यहीं है यहां पर भी छहा गया है कि हम पढ़ाएंगे सब विज्ञान पढ़ाएंगे गणित पढ़ाएंगे लेकिन पढ़ाएंगे कैशले सपड़ा करें कि गर्याइप करें ऐसा समाज में वह अच्छे से आठ तक का बिल्कुल इसमें बहुत सारे बदलाव लाएगे हैं कख्छा 6 से 8 तक का इसको कहा गया है मेडिल स्टेज यह तो हाला कि पहले भी कहा जाता था मेडिल स्टेज बस इसको थोड़ा सा और चेंज़ेज लाए हैं मेडिल स्टेज कहा है इसमें पढ़ाई कैसे होगी professional courses आएंगे व्यवसाइक सिख्छा दी जाएगी बड़ी important चीज है कि व्यवसाइक सिख्छा कहां से लागू होगा तो आपको याद रखना है कहां से कख्छा 6 से लागू होगा कहां से लागू होगा कख्छा 6 से लागू होगा बिल्कुल एकदम contrast कर लीजे चीजों को समझ कॉसल विकास कर बलाने का मौका देंगे क्या करेंगे तो इसको हम भी सकते मौका देंगे कौhao करेंगे यहां पर सभी पढ़ाई होगी तो सभी विसीयों की पढ़ाई होगी कितना है सबी विश्यों की जितने भी विश्य हैं, सब की पढ़ाई होगी, साथ ही साथ क्या करना है, इसमें गहन अध्यान करवाय नहीं जाएगा, ठीक है, गहन अध्यान पे भी जोर दिया जाएगा, साथ ही साथ इंटरसिप दिया जाएगा, क्या करना है, इंटरसिप दिया कहां से स्टार्ट होगा इंटरसेपक चुशा 6 से दो बात inseFORE चनल कोर्सी जो ौछ और इंटरसेपक सिक्षा है वह और इंटरसेप दोनों कचछा चोर्ट हो जाएगा याद नहीं क्या करना है वह साइए करना है कौन को पराइवसाइक, सिक्षा disappear, ठाइब कर्षा है इसको उच्चतर विद्याले के अंदर में रखा गया है हाई स्कूल के अंदर में चार साल नौवी और बारवी को यहां पे और सबसे बड़ी बात पहले 11 ने कहां था जब बच्चा 11 चला जाता था तब उससे पूछा था पढ़ोगे यहां पर नौ में ही बता देगा आपको कि क्या पढ़ना है उसे कौन कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है चुनने की बिल्कुल आ जाती है और यह भी है कि अगर वो बच्चा चाहता है कि किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं होगा बच्चे बिलकुल अजाद रहेंगे यह तरह याद रखना है बिल्कुल क्या करेंगे कि सब्यों का गहन अध्यान किया जाएगा किसका सभी विशियों गहन अध्यान होगा यानि बच्चा जो select कर रहा है अब वो selection के द्वारा पढ़ रहा है तो उस पर क्या होगा विस्तार से पढ़ाया जाएगा उस पे बिल्कुल विस्ती तरीके से पढ़ाया जाएगा कि बच्चा उस subject को अच्छे से समझ सके तो बात याद रखना क्या है 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 सब्सक्राइब करने करें तो अब कहां से पहले कितना था 6 साल पहले उमर की आता पांसे 6 साल में बच्चा इंटरी करता था अब क्या हो गया तीन साल में बच्चा इंट्री कर जाएगा पढ़ाई में या दखना है कितने साल में तीन साल में बच्चा इंट्री कर जाएगा तो तीन से आठ साल प्री प्रामरी स्कूल के लिए आठ से ग्यारा साल किसके लिए क्लास तीन से पांस तक के लिए ग्यारा सा क्षा से आठारा साल का होगा बच्चा कहां निकल जाएगा तो यह साल है और चीज़ें कि यहां पर मातर भाषा का प्रयोग करना है बहुत जोरी इस्तमाल किया गया है क्या किया गया है त्री भासा का फॉर्मूला इस्तमाल किया गया है किसने दिया है किसने दिया है त्री भासा का फॉर्मूला कोठारी आयोग में सबसे पहले क्या आया था कोठारी आयोग के अंतरगत यह त्री भासा का फॉर्मूला आया था कि तीन भास या दखे कम से कम दो भारती भासा होना चाहिए, भारती भासा में या तो आप छित्री भासा डाल सकते हैं, या तो आप संस्क्रीट डाल सकते हैं, किसी भी प्रकार का दबाव नहीं है चात्रों पे, ये बात बिल्कुल या दखेगा, तो कि इसके लिए काफी पिटेशन पड और एक मानक भासा के तौर पर आप कुछ भी ले सकते हैं इंग्लिस या फॉरनल एंग्वेज में कोई भी आप पढ़ा सकते हैं मानक भासा के रूप में तो दो भारतिय भासा जिसको लेना बहुत जोरी है यहीं त्री भासा फर्मूला कोठारी आयों के तरफ से उसको यहां सब्सक्राइब कर रहा फैन के नुए नज बतांने कंगे अगर हम डाट देंगे ठीक है अगर सपोज किए वो बच्चा कुछ और कह रहा है, मैं समझ में नहीं आ रहा है, या हिंदी बोल रहा है, मैं बोलता है, नहीं इंगलीज के स्कूल है, बैठो, इंगलीज में बोलना है, तो बच्चा क्या करेगा, अपनी विचार वो सामने प्रकट नहीं करेगा, और जब न मौलिक्ता को समाप न किया जाए ठीक तो यह सब चेंजेश हुमें हैं 5-3-3-4 के थोड़ा साम लोग देख लेते हैं कि हाई स्कूल और इंटर के साथ क्या हुआ है हाई स्कूल और इंटर के साथ क्योंकि थोड़ा सा बोड़ परिक्षा को लेकर बड़ा विवाद है कि बोड़ परिक्षा होगा कि नहीं होगा ठीक है बोड़ परिक्षा होगा याद रखेगा बोड़ परिक्षा तो होगा ठीक है लेकिन साल में दो बार ठीक है एक साल में द स्माज का दबाव, बच्चे का मैं बच्छके निक्षें का। बहुत दबवंगी तो क्या किया तो इन्होंने कहा कि High School ने जो Board पर इछ्षा है उसको समाप्त कर दिया जए क्या क्या जए समाप्त कर दिया जए और उसकी जगह पे दो do exam किया जाए कितने exam दो exam हो just a कितने exam दो exam 6 bomb महीने के स Kevin transmit कि यह देखेगा six months के दो एक्जाम हो अभी थोड़ा सा इस पे बात वीचार चल रहे है जो इसमें क्या पाठिकरम रहेगा इसमें पाठिकरम रहेगा इस पर विबात चल रहा है कि अभी बासी चल रहा है क्योंकि मन से अगर कह भी दें तो मान लेने वाला तो बहुत लोग कही जाते हैं योटिप पे बहुत सारे वीडियो ऐसे हैं जो उसने कह दिया है ठीक कि यह यह पढ़ाया जाएगा और इस तरह एकजाम होगा ऐसा अभी तक कोई नहीं कहा है जब तो कि सरकार खुदी कह रहा है कि उस्शे महाइने का बता रहा हूं कि यह नहीं कह low-around कि नहीं होगा अभी बात चल रही है तो इससे डाउट नहीं करना है और क्या होगा और क्षाय और बात प्लस वस्तोनिस्ट प्रस्ण पुछे जाएंगे क्या पुछे जाएंगे वस्तोनिस्ट प्रस्ण पुछे जाएंगे और वस्तोनिस्ट प्रस्ण पुछे जाएंगे और क्या पुछे जाएंगे भाई और क्या व्याख्यात्मक प्रस्ण क्या होंगे व्याख्यात्मक प्रस् होंगे दो टाइप के एक होगा वस्तों निस्त यानि objective और एक होगा यह लिए एक gloss प्रस्थन अब ऐसे question होंगे या घंब को सिर्फ कूष्चन होंगे कि इस लिए कि आध और पनाली को छेक नहीं बलकि समझ को विक्सित करें क्या करना है समझ को विक्सित करें कोस्टिन कहते हैं वैलीबल कोस्टिन आ रहा है आज कल वैलीबल कोस्टिन आ रहा है वह इसलिए आता है कि आपको रटंत पनाली से दूर करना है आपकी समझ को बढ़ाना है कि आप कितना समझे हो कॉंसेप्ट को कि आप अपन कि रटंद पढली से दूर किया जाए तो रटंद पढली की चीजों को यहां पर बिल्कुल सामिल नहीं किया गया है कि जो भी व्यख्यात्मा कोश्चन होंगे इसमें रटने वाला सब्जेक्ट नहीं होगा आपको रटना नहीं है बल्कि क्या करना है समझना है कॉंसेप्ट स आहए हैं उसे नाम से लाया गया यह उच्छा के नाम से नाम से हैं तो हमें धेखते हैं तब दक्तला कर दू खरण उसको बढ़ा के कितना करना है ہے 6% कितना करना है 6% इसको बिल्कुल याद रखने आपको कितना बढ़ा के करना है 6% बढ़ा के करना है या देखेगा 4.43% जो अब तक था हाला कि इतना भी शिच्छा पे खर्च नहीं किया गया है पिछले गौवर्मेंट के द्वारा लेकिन कोशिज यह है कि इस शिच्छा न करना है उसके एक इस पेसल के मिनिस्टरी बना दिया गया इसके लिए तकि एज्च पे ज्यादा ध्यान दिया सके ओके नेंट्र कैंट यह बहुत हैं वहां तरी क्या करना है ऊच्छा में पहली बार मिंटीपल-शचिट शिश्टम लागर मार्किया गया है क्या लगव किया यह दिक्कत नहीं होगा जबकि पहले यह था कि अगर आप courses छोड़ते थे बीच में तो वो बेकार हो जाता था इसमें क्या है इस तरह से resources जो थे हम अब जो जितने भी सब्सक्राइब करते हैं तो यहां यह हो गया कि आप अगर फिर से वहीं से स्टार्ट कर सकते हैं तो अगर अगर इक साल की पढ़ाई चोड़ने के बाद अगर दूसरे साल ही अगर आप मिल जाता है यानि दूसरे साल पढ़ाइ चोड़ाए जाएगा तो आपको खाल यह नहीं भिजा जाएगा बल्कि आपको एक diplomat की certificate दिया जाएगा अगर तीसरे साल आप छोड़े हो गुछ इंटर्मेडियेट सेटिफिकेट दे जाएगा कि आप तीसरे साल जो है पढ़ाय लिखाई छोड़ रहे हो कि लगब लगब जो भी चीजे चाहे आप बीएट कर रहे हो चाहे बीपेट करो या चार साल का होने वाला है यानि आपको अगर सिख्छा में जाना है तो शुरुआ लगम के तहर आप बीपेट कर सकते हो यानि वाल में चयन अगर प्रहुंसी तरह बीएट चैजसा साल काने इक साह करसे हो धर यानि वाल में यंक सानल का कर दिया है जालओ यानि भी येतिया लुद करण imbalance करके लिएव आपका मौझूद हो जाएगा यारी इसके लिए देखा गया है हमारे बीटेश चार्ट अब सब छोड़ देते हैं किसी कारण वर्स या कोई भी चीजे तो वहां पे ऐसा ना हो कि उनके लिए चीज खराब हो जाए तो इसलिए multiple entry लाया गया है और ऐसा है कि यह चीज खराब इसके लिए digital रूप से आपको सुरक्षित रखा जाएगा कहां पे academic bank of credit में आपके certificate को digitalize करके रखा जाएगा अगरी दिखाई सारे app है जहां पे आप digital रूप में जितने भी certificate उसको सुरक्षित रख सकते हैं लेकिन अब government की दोरा बनाया है academic bank of credit जिसमें आप से जितने भी certificate है चाहें वो high school के हो इंटर के हो बीए हो ठीक है आगे जितने भी एक साल पे दो साल पे तीन साल पे या पूरे साल अगर आप कर रहे हो तो सबका एक जगह मौजूद रहेगा वो होगा academic bank of credit या रचना है academic bank of credit उसके बाद बहुत करिये प्रवेश में वह स्था लागू कर हो ऊलिखा तो हम अलगों तो यह स़ुस्टम को खतम करने की कोई सstag करें एक साह एक्जाम होगा, बहुत कर यह प्रवेश मर्वस्था लागू की जाएगी, पूरा ही पूरा जो इंटेस्ट एक्जाम होगा, वो पूरे इन्वर्सिटी का एक साथ होगा, यादर नाव करवाएगा कौन, नैशनल टेस्टिंग एजनसी, कौन करवाएगा, एन्टी ए, यान हो इसलिए एंट्रियो को यह पूरा ही पूरा कॉलेज का जो ब्हे दिया गया है, कि अब एक्जाम गवोस्तर ही होगा, और पूरे देश में एक साथ कॉलेज के लिए एक्जाम होगे, और वो करवाएगा कौन, एन्टी ए, नैशनल टेस्टिंग एजनसी, उसके बाद क्या हो देट चले जो पीएचीडी करने, यह एक बहुत ही बहतरी नूज है, हम सब के लिए क्या करना है, एंफिल को समाप्त कर दिया गया, और एंफिल समांत होते ही हमारे पीएचीडी का रास्ता आसान हो गया, अब हमें एंफिल पास करके पेचीडी नहीं जाना पड़ेगा, ब जितने भी हमारे रगुबार्टी है, यानि UGC, NCTT और AICT समाप्त कर दिया गया है, यह सब जितने भी रगुबार्टी है हमारे सुरू से चले आ रहे हैं वो सबको समाप्त कर दिया गया और क्या बनाया गया? इस बथ देखा जैगा चाहिसेंगा सीखा जाएगा जाई हे देखे ठ़म तो लाएगया है इसको अटाके UGC, NCTE, AICTE को हटाके एक रेवरेटरी बॉडी लाए गया है नेशनल रिसेर्च फांडेशन जो इस्पेसली रिसर्च को ध्यान देगा क्योंकि जब बाहर से जब आते हैं लोग या बहुत सारे लोगों पर रिसर्च हो रहा था सुजनात्मक हो जादा जादा बच्चे टैलेंटड हो और टैलेंटड होने के लिए रिसर्च फेगल्टीज पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है इनने रिसर्च फेगल्टीज को इस्पेशली ध्यान दिया नेशनल रिसर्च फांडिशन और एक अलग से संस्था बनाएं उजिसी को हटा के हाई-एल इद्टीज कमिशन ऑफ इंडिया जो कि डैलेक्ट पधान मंत्री के अंतरगत होगा यह बड़ी नूज है क्योंकि यहां पर प्रधान मत्री डैलेक्ट अपना देखेंगे कि क्या यह कुछ शिक्षा पर ज्यादा ध्यान हो रहा है कि नहीं हो रहा तो इस जितने भी रेप्रेटरी वोटिंग है उनको हटा दिया गया और लायक इसको क्या है हाई-Education Commission ऑफ इंडिया को बहत्री तरीके सा इसको समझना है 2020 में क्या करना है नेशनल रिसर्ट्स फाउंडेशन जो कि रिसर्ट्स पर ध्यान देगा और पूरा हाई-Education क्यों देखेगा हाई-Education Commission ऑफ इंडिया क्या करना है 2020 में क्या करना है 2020 में लागू हो रहा है लागू कब होगा बात बैठक सब है क्या करना है 2020 में जाके तो क्या करना है बहुत विश्यक संस्था नाएगा हर एक जिले में कम से कम कब तक लाना है 2030 कब तक लाना है 2030 या देगा 2030 करना है क्या बहुत विश्यक संस्था नेक्स्ष पर सेंट ग्रोस इल्लॉल्ड में रीशियो बढ़ाने का लक्ष रखा गया है किया करना है 50 पर सेंट ग्रोस इल्लॉल्ड में रिशियो रखने का लठ लख रख लख लखकि तक 2030 2030 तक क्या है करना है 50% करना है gross enrollment ratio का मतलब होता है कि कितने लोग आते हैं daily पढ़ने के लिए enroll कितने लोग होते हैं इस enrollment को देखना है तो कितना करना है 50% उसी तरह आपको भी enroll होना है कहां पे लाइक करें लाइक करें सब्सक्राइब करें जल्दी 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 enroll होई कि online classes आपके सुचारू रुप से चलना प्राराम हो कई करना है 50% GER को տठाना है कहां तक और three-date 55 क्रोड नई सीट जोडने का लक्ष रखा गया है कितना तीं अच तक अड़ी सेड़ने का लक्षछ रखा गया है इसको यहला है कितना त्य Cantonese जल्दी नब 17 श्कूल जितने भी उचतर स्कूल है जो डिगरी कॉलेज कराते हैं वो सब को खोलने का लक्ष रखा गया है उच्छी सिक्षन संस्थान को लक्ष रखा गया है क्लों तक रखा गया है 2030 और नए सीट कितने हैं कितना 2030 तक नए सिक्षन संस्थान खोलनी है और पचास परसेंट ग्रोस इनलोंडमेंट वेश्यो को बठाना है 2030 तक यहीं पर नयाती चीज है जिस पे काफी अलुजना हो रहा है कि देशी विश्वदालियों को भारत में खोलने के अरुमती देए इस पे काफी अलुजना है क कि बहुत साइट जो जानकार हैं जितने भी समाजिक विध्य हैं वह इसी बात पर आ रहा है कि अगर बाहर से कैमपस आता है इंडिया में तो दो चीज़ का नुकसान होगा एक हमारी संस्कृति का नुकसान होगा वह अपनी संस्कृति को बढ़ावा देंगे और दूसरी च कि आपको क्या लगता है कि यह जो सरकार कह रही है विदेशी विष्विदाले को भारत में करपस खुड़ना चाहिए इसली जो क्या अच्छा है या कमियां है इसमें नहीं खुलना चाहिए आप कमेंट करके जरूर बतायेगा कि आपको क्या लगता है चली, तो यह है, खुलना कीए, तो यह सब चीजें जो है उच्य सिक्षा में परिवर्तन करना जरूरी है, उच्य सिक्षा में क्या है, यही परिवर्तन करना है, उसके अधावा, इसकूली सिक्षा से लेकर उच्य सिक्षा का ओनलाइन एजुकेशन पर ध्यान दिया गया, क्य किसके लिए उसकंध किसके में दो हुआ की सब खूधाएंगा सब पर जीत होगा है जो आपकी लिए जिते हमेक्षा के लिए चेंगे आए जो है सबस्क्राइवसता गरते दो किसक्तंध कनए सब्सक्राइएंड कर दो ररीक हटामद किसक्त थ्यांदिया जायगा नेश्नल रिसेर्ट इडर jong गिया तेज लिए और मुल्यांकन पृणे क्राली जसे धूजार यहां रहा है he होगा सतत मुल्यांकन होगा यह देखेगा क्या मुल्यांकन होगा सतत जाकि यह मुल्यांकन दो तरीके होता है एक होता है व्यापगत और दूसरा होता है सब्सक्राइब करना है यानि दे करना है कि उसका क्या मुल्याकर हो रहा है क्या बच्चा सीख रहा है इन सब का मुल्याकर होगा वो किस तरह से न सब्सक्रारा ओगा तो सब्सक्राइब करना है उनके सहपाथी और दूसरे हैं सिक्षक। ठीक है और सक्षक। यानि मुल्यांतन करना है, सब्धार मुल्यांतन करना है, ओवर और चीज़ों को देखना है, बच्चा डांस करना है नित्य कर रहा है, या सिंग है, प्लेए है उसको अच्छा फुट्बाल खेलने आता है, तो करेंगे और उसके अधार पर नंबर दिया जाएगा इसके बच्चे में परिवर्टन हुआ है प्रस्ट ने रटाने के पेच्छा सिर्जनात्मक्ता पर ध्यान दिया जाएगा कला के लिए अलग समुदाय बनेगा और इसे कहेंगे बाल भॉन का निर्मान करना है हर एक डिस्टिक पे ताकि बच्चे के अंदर कोई कोई थालेंट्ट हो आपके अदर आ रहा है चाहें जैन्निती नेटेट हो आप बाल धोहां में अंट्री कर सकते हैं भारा सरकार आपके खर्च करेंगे और भारा सरकार आपको उठाने के पूरा प्रयास करेंगे कि आपको सही जगह पे ले जाए तो यह क्या था नया सिक्छा कि 2020 किसके अध्यक्स्ता में कस्तूरी रंगन के अध्यक्स्ता में लागू कप होगा 21-25 में जाके ये लागू होगा पूरे देश में कि अगर आपको में वीडियो अच्छे लगे हों पसंद आ रहे हों तो एक बार लाइफ जरू करते रहें कमेंट करिए अगर कोई भी प्रॉब्लम हो रहा हो तो कमेंट करिए सब्सक्राइब करते रहें जहां तर खोसे के वहां तर पहुंचाने का प्रयास करिए ओके चलिए तर नहां